स्वागत है आपका हमारे चैनल Naval IT Studio में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I wish आप लोग ठीक होंगे। और दोस्तों आपने न्यू ईयर का बहुत अच्छे से एंजॉय किया होगा। तो दोस्तों बिल्कुल अब जो है कि न्यू ईयर आपने मना लिया, एंजॉय कर लिया, अब जो है फिर से लग जाइए अपनी पढ़ाई पे और आप लोग बिल्कुल एग्जाम की तैयारी करना शुरू कर दें, क्योंकि अब जो है एग्ज़ाम बहुत ही करीब आ चुका है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। तो आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, वी आई एडिटर में कौन सी कमांड किसी अन्य फाइल के कंटेंट को रीड करती है? जो वी आई एडिटर होता है इनमें कौन सा कमांड है जो कि अन्य फाइल के कंटेंट को रीड करने का काम करता है? ए नंबर ऑप्शन है E X, B number option है आर, सी नंबर ऑप्शन है आर ई एक्स और डी नंबर ऑप्शन है आर ई ए डी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो अगर हम बात करें वी आई एडिटर की, तो वी आई एडिटर में जो है कि अगर आपको किसी अन्य फाइल के कंटेंट को रीड करना होता है तब के लिए ई एक्स कमांड होता है। क्वेश्चन नंबर वन का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ई एक्स कमांड इस्तेमाल होता है वी आई एडिटर में अगर किसी अन्य फाइल के कंटेंट को रीड करना है। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन नंबर टू है, निम्न में से कौन सी मेमोरी सबसे तेज कार्य करती है? आपको जो ये मेमोरी दी गई है इनमें से कौन सी ऐसी मेमोरी है जो कि सबसे तेज कार्य करती है, सबसे फास्ट मेमोरी होती है? S RAM, D RAM, S D RAM या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर क्या होगा? कौन सी ऐसी मेमोरी जो कि सबसे तेज कार्य करती है? एस रैम, डी रैम या फिर एस डी रैम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो सबसे तेज कार्य करने के लिए कौन सा होता है इसमें से? एस रैम। एस रैम जो होता है आपका सबसे तेज कार्य करता है। और रैम तो जानते होंगे रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। अगर एस रैम है तो स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी और डी रैम है तो डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, निम्न में से लिंक्ड इन किसके लिए इस्तेमाल होता है? जो लिंक्ड इन होता है ये किसके लिए इस्तेमाल होता है बताना है आपको कि इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा। तो ए नंबर ऑप्शन है social media, B number option है स्टडी, सी नंबर ऑप्शन है I am और डी नंबर ऑप्शन है जॉब एंड बिजनेस। तो देखिए जो लिंक्ड इन है, लिंक्ड इन आपका सोशल मीडिया है। सोशल मीडिया से आपका Facebook हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, ट्विटर है, ये सभी क्या है, सोशल मीडिया हैं। और स्टडी के लिए जो है आपके पास जैसे ई डी एक्स है, कोर्सेरा है, अनअकैडमी है, यूडेमी है, तो ऐसे जो है कि लर्न वन है, ऐसा कई सारे जो है कि आपके ऐप्स या फिर साइट्स हैं जो कि आपको ऑनलाइन स्टडी करने की सुविधा उपलब्ध कराते हैं। और जो I am यानी I am होता है इंस्टेंट मैसेजिंग, यानी कि तत्काल संदेश सेवा, जैसे कि आपका हो गया व्हाट्सएप और हो गया Facebook मैसेंजर, टेलीग्राम, इसको हम कह सकते हैं इंस्टेंट मैसेजिंग होते हैं, यानी कि इंस्टेंट मैसेजिंग यानी तत्काल अगर किसी को संदेश भेजना है तब के लिए इस्तेमाल करते हैं I am instant messaging का। और जो लिंक्डइन है ये जॉब एंड बिजनेस के लिए होता है, क्योंकि जो लिंक्डइन ऐप है ये माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया है। और लिंक्डइन जो क्या काम करता है कि इस पर अगर आपको जॉब सर्च करना है तो आप अपना प्रोफाइल बनाएंगे और अपनी क्वालिफिकेशंस को आप अपलोड करेंगे, और जब इस साइट पर कहीं भी कोई जॉब आपके अनुसार अवेलेबल होगी तो आपको नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन सेंड करेगा और आप उसको देख करके आप अपने इंटरव्यू कर इंटरव्यू अगर होगा तो इंटरव्यू आप देख करके आप अपने जॉब को ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ में जो बिजनेस करता है, बिजनेस करने वाला व्यक्ति क्या करता रहता है, जो भी जॉब की रिक्वायरमेंट होती है वो अपना जॉब के लिए डालता रहता है, और जिस तो वहाँ से जो लोग जॉब सर्च करके और उस कंपनी तक पहुँच करके उस कंपनी में कार्य करते हैं। ठीक है, तो थ्री का डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। तो फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, सोशल नेटवर्किंग शब्द पहली बार कब प्रयोग किया गया था? जो सोशल नेटवर्किंग वर्ड है ये पहली बार कब प्रयोग किया गया था? 2003 में, 2000 में, उन्नीस सौ पंचानवे में या फिर उन्नीस सौ सत्तानवे में। करेक्ट आंसर क्या होगा? जो सोशल नेटवर्किंग शब्द है वो पहली बार कब प्रयोग किया गया था? 2003, 2000, 1995 या फिर उन्नीस सौ सत्तानवे। तो सोशल नेटवर्किंग शब्द पहली बार प्रयोग किया गया था सन उन्नीस सौ सत्तानवे में। सन उन्नीस सौ सत्तानवे में सोशल नेटवर्किंग शब्द पहली बार प्रयोग किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर फोर का डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। तो यहाँ पे जो सोशल नेटवर्किंग यानी कि इसमें जो है कि आपका Facebook हो गया, ठीक है, और इंस्टाग्राम हो गया, लिंक्डइन हो, आ, आपका देखिए Facebook, इंस्टाग्राम, ये सभी क्या हैं आपके सोशल साइट्स हैं। ट्विटर भी आपका सोशल साइट है और ट्विटर को हम माइक्रो ब्लॉगिंग साइट के नाम से भी जानते हैं। तो ये सभी आपके सोशल नेटवर्किंग है। और सोशल नेटवर्किंग शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले 1997 में हुआ था। और जो Facebook का सोशल साइट, Facebook की स्थापना हुई थी 4 फरवरी 2004 को मार्क जुकरबर्ग के द्वारा इसकी स्थापना हुई थी। और जो इंस्टाग्राम है, इंस्टाग्राम के फाउंडर हैं केविन सिस्ट्रोम, 2009 में इसकी स्थापना हुई थी। चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, लिब्रे ऑफिस में फॉन्ट साइज बढ़ाने के लिए क्या शॉर्ट की होती है? अगर आप लिब्रे ऑफिस यूज कर रहे हैं और उसमें अगर आपको फॉन्ट साइज बढ़ाना है तब के लिए आप क्या शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे? ए नंबर ऑप्शन है शिफ्ट प्लस, square bracket close, B number option है control plus bracket close, C number option है control plus shift plus bracket close और डी नंबर ऑप्शन है control plus alt plus bracket close. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो देखिए अगर आपको लिब्रे ऑफिस में अगर आप फॉन्ट साइज बढ़ाना चाहते हैं तो आपके लिए क्या शॉर्टकट की इस्तेमाल करेंगे, तो इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा कंट्रोल प्लस ब्रैकेट क्लोज। इसका इस्तेमाल करते हैं किसके लिए? फॉन्ट साइज बढ़ाने के लिए लिब्रे ऑफिस में। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, कंट्रोल प्लस ब्रैकेट क्लोज होता है अगर आपको लिब्रे ऑफिस में फॉन्ट साइज को बढ़ाना है तब के लिए, ठीक है। और अगर आपको फॉन्ट साइज घटाना है तब के लिए क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस ब्रैकेट को ओपन जो होता है उसको आप दबाएंगे तो क्या होगा, फॉन्ट साइज डिक्रीज होगा, फॉन्ट साइज छोटा होगा, ठीक है। चलिए फिर हम बात हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है हमारा, ए ई पी एस द्वारा निम्न में से क्या नहीं किया जा सकता है? जो ए ई पी एस सुविधा होती है उसके द्वारा हम क्या नहीं कर सकते हैं? ए नंबर ऑप्शन है cash withdrawal, B number option है cash deposit, C number option है वर्चुअल कार्ड और डी नंबर ऑप्शन है बैलेंस इंक्वायरी। तो ए ई पी एस जो है कि ए ई पी एस क्या होता है? आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। क्या होता है? आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम होता है। तो आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम के द्वारा हम कौन सा कार्य नहीं कर सकते हैं? तो ए नंबर ऑप्शन है कैश विड्रॉल, यानी कैश को निकालना। तो <clears throat> अगर हमें कैश निकालना हो तो हम क्या करते हैं, किसी भी दुकान पर जाते हैं और वहाँ पर हम अपना आधार कार्ड देते हैं और साथ में फिंगरप्रिंट लगाते हैं, अपना हम अंगूठा लगाते हैं, उससे क्या होता है, हमारा रुपए निकासी हो जाता है। तो कैश विड्रॉल होता है ए पी एस के द्वारा। और कैश डिपॉजिट भी होता है आपका ए पी एस के द्वारा, कैश डिपॉजिट भी होता है। और बैलेंस इंक्वायरी तो आप कर सकते हैं, बैलेंस की जांच भी कर सकते हैं आप फिंगरप्रिंट का यूज करके, ए ई पी एस के द्वारा फिंगरप्रिंट का यूज करके आप बैलेंस की इंक्वायरी भी कर सकते हैं, लेकिन आप वर्चुअल कार्ड को जारी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। वर्चुअल कार्ड आपका ए पी एस के द्वारा नहीं होता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो सी नंबर ऑप्शन है वर्चुअल कार्ड, ये ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। ए ई पी एस जो है कि आज के समय में बैंकिंग क्षेत्र में बहुत ही यूजफुल हो गया, क्योंकि अब हर जगह क्या हो रहा है कि अगर आपको बैंक में अगर आपको जाते हैं रुपए निकालने तो बहुत सारी जनसंख्या हो जाने के कारण, जनसंख्या काफ़ी बढ़ जाने के कारण बैंकों में काफ़ी भीड़ हो जा रही है। बैंक की शाखाएँ तो बहुत सारी बढ़ी हैं, लेकिन फिर भी बैंकों में बहुत ज़्यादा भीड़ हो जा रहा है, जिससे कि हमारा जो है कि कार्य सही टाइम पर नहीं हो पा रहा है। इसलिए जो है कि ए ई पी एस को लॉन्च किया गया, जिससे कि आप कई आ, कई जगह सी एस सी की स्थापना हुई और साथ में जो है कि ए ई पी एस की सुविधा भी वहाँ पर लोग <coughs> यूज करने लगे, जिससे कि ए ई पी एस के द्वारा आसानी से जो है कैश विड्रा किया जा सकता है, ठीक है। तो ए ई पी एस के द्वारा कैश विड्रा आसानी से कर सकते हैं। तो उसी के लिए जो है कि आपका ए ई पी एस बहुत ही यूजफुल बन गया। और ए ई पी एस में जो है कि वर्चुअल कार्ड नहीं होता है, तो इसलिए क्वेश्चन सिक्स का सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे।
सी यू आई का पूर्ण रूप क्या होता है? सी यू आई का पूर्ण रूप बताना है क्या होगा। तो करेक्ट आंसर सेलेक्ट कीजिए इसके लिए। सी यू आई का पूर्ण रूप क्या है? कैरेक्टर यूजर इंटरफेस या फिर कमांड अनलिमिटेड इंटरफेस या फिर ए एंड बी दोनों, यानी कैरेक्टर यूजर इंटरफेस और कमांड अनलिमिटेड इंटरफेस दोनों होता है, या फिर डी नंबर ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो अगर हम बात करें सी यू आई का, तो सी यू आई का फुल फॉर्म क्या होता है? Character user interface. C U I का फुल फॉर्म होता है कैरेक्टर यूजर इंटरफेस। और सी एल आई अगर होता है तो सी एल होता है command line interface. C L I होता है कमांड लाइन इंटरफेस और C U I character user interface. चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर एट है, सबसे ज़्यादा स्टोरेज किस में होती है? अगर आप डेटा स्टोर करते हैं तो इनमें से ऐसा कौन सा है जो कि सबसे ज़्यादा डेटा स्टोर करेगा? तो ए नंबर ऑप्शन है सी डी, सी डी यानी होता है compact disc. B number option है D V D, D V D होता है डिजिटल वीडियो डिस्क या फिर डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। और सी नंबर ऑप्शन है हार्ड डिस्क, जिसको हम शॉर्टकट में हार्ड डिस्क ड्राइव यानी एच डी डी कहते हैं, शॉर्टकट में एच डी डी कहते हैं यानी हार्ड डिस्क ड्राइव। और डी नंबर ऑप्शन है फ्लॉपी डिस्क, ठीक है। तो इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए जो फ्लॉपी डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क की क्षमता होती थी one point four four M B या फिर मात्र इसकी क्षमता एक दो चार एम बी में होती थी। और जो सी डी है, सी डी की क्षमता seven hundred M B, C D की क्षमता कितनी होती है? सेवन हंड्रेड एम बी यानी सात सौ एम बी होती है। और जो आपका डी वी डी है, डी वी डी की क्षमता कितनी होती है? Four point seven G B, ठीक है। और जो आपका हार्ड डिस्क होता है, हार्ड डिस्क क्षमता कितनी होती है? हार्ड डिस्क की क्षमता जो है कि आपका एक सौ साठ जी बी, तीन सौ बीस जी बी, पाँच सौ G B, one T B, two T B ऐसे आता है। तो सबसे ज़्यादा स्टोरेज किस में होगा? हार्ड डिस्क में। क्वेश्चन नंबर एट का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। सबसे ज़्यादा स्टोरेज किसमें होती है? तो हार्ड डिस्क में होती है। हार्ड डिस्क कितने स्टोरेज इनमें से अन्य किसी में नहीं मिलेगा, क्योंकि सी डी मात्र सात सौ एम बी और D V D four point seven G B, floppy disk one point four four M B. अगर पेन ड्राइव होता तो वो eight G B, sixteen G B, thirty two G B, sixty four G B, one hundred twenty eight G B ऐसे होता, ठीक है। तो यहाँ पे हार्ड डिस्क ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर, जो कि है निर्देशों का वास्तविक निष्पादन किसमें होता है। निर्देश, जो भी निर्देश होते हैं, जो भी कमांड होते हैं, उनका अगर हम बात करें कि वास्तविक निष्पादन यानी कि रियल जो एग्जीक्यूशन होता है वो कहाँ पर होता है। ए नंबर ऑप्शन मेमोरी में, बी नंबर ऑप्शन मैनुअल प्रिंटर में, सी नंबर ऑप्शन है ए एल यू यानी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट में, और डी नंबर ऑप्शन है सी यू यानी कि कंट्रोल यूनिट में। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए? इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा? तो करेक्ट आंसर सेलेक्ट करें। इसके लिए करेक्ट आंसर क्या है कि निर्देशों का वास्तविक निष्पादन किसमें होता है? तो जो भी आपके निर्देश होते हैं, जो भी आपके कमांड होते हैं, उसका वास्तविक निष्पादन किसमें होगा? ए एल यू में। कहाँ होता है? ए एल यू यानी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। अर्थमेटिक यानी कि अंकगणित, लॉजिक यानी तार्किक, यानी क्या होता है? अंकगणितीय तार्किक इकाई होता है सीपीयू का। और जो भी कमांड होते हैं, जो भी निर्देश होते हैं, उनका वास्तविक निष्पादन कहा जाए या फिर कहा जाए रियल एग्जीक्यूशन जो होता है, कहाँ पे होता है? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट यानी ए एल यू में होता है। और सी यू होता है आपका कंट्रोल यूनिट, ठीक है। और सीपीयू के तीन भाग होते हैं, सीपीयू के तीन भाग होते हैं, मेमोरी यूनिट, कंट्रोल यूनिट और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, ठीक है। चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर टेन की ओर, जो कि है एनसाइक्लोपीडिया के लिए इनमें से कौन सा साइट उत्तम है। एनसाइक्लोपीडिया यानी बहुत सारी सूचनाएँ आपको प्राप्त करनी है, तो सूचनाओं के लिए सबसे अच्छा साइट इनमें से कौन सा है? गूगल, आस्क, विकिपीडिया या फिर याहू। करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पे? तो हम बात करें इंसाइक्लोपीडिया यानी कि अगर कोई जानकारी अगर है तो जानकारी के लिए कौन सी जो है कि साइट उत्तम होती है। तो यहाँ पे शब्दकोश के लिए कौन सा होता है आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, सेलेक्ट कीजिए। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा विकीपीडिया। जो विकीपीडिया है, विकीपीडिया जो है कि बहुत बड़ा शब्दकोश है, इससे कोई भी किसी भी वर्ड की कोई भी जानकारी चाहिए तो आप विकीपीडिया से प्राप्त कर सकते हैं। तो इंसाइक्लोपीडिया के लिए सबसे उत्तम साइट कौन सी है? विकीपीडिया है। बाकी गूगल, आस्क और याहू ये सभी क्या है? सर्च इंजन है। क्या है ये सभी? सर्च इंजन है। ये जानकारी को सर्च करने का काम करते हैं। इनके पास कोई जानकारी नहीं होती, लेकिन ये क्या करते हैं, जो जानकारी इंटरनेट पर उपलब्ध होती है उनमें से जानकारी को सर्च करने का काम करते हैं। गूगल, आस्क या फिर याहू, इनके पास जानकारी नहीं होती, ये होती है आपकी, ठीक है। तो गूगल क्या करता है? सर्च करने का काम करता है। जानकारी बहुत सारी जो होती है उनमें से सर्च करने का काम करता है गूगल, आस्क हो या फिर याहू हो। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे, जो कि यदि हम किसी टेम्पलेट का उपयोग अन्य स्थान पर करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे। यानी अगर कोई टेम्पलेट है, अगर हम उसका उपयोग किसी अन्य स्थान पर करना चाहते हैं तब के लिए हम उसको क्या करेंगे। A number option install, B number option है इंपोर्ट, सी नंबर ऑप्शन है ऐड और डी नंबर ऑप्शन है लोड। तो इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा कि अगर हम कोई टेम्पलेट है, अगर हम उसका उपयोग किसी अन्य स्थान पर करना चाहते हैं तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। तो अगर हम किसी टेम्पलेट को अन्य जगह पे इस्तेमाल करना चाहेंगे तब के लिए हमें उसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। उस टेम्पलेट को हम पहले क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद ही हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा।
फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे, जो कि निम्न में से कौन सा सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। इनमें से कौन सा है जो कि सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है? यूनिक्स, लाइनक्स, एम एस डॉस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम का मतलब क्या होता है कि ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जिसमें कि केवल एक यूजर ही काम कर सके, केवल एक ही व्यक्ति यूज कर सके। और अगर मल्टी यूजर की बात करें तो ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम होता है जो कोई, जो कि एक से अधिक वर्क स्टेशन पर इस्तेमाल किया जा सकता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के लिए करेक्ट आंसर क्या होगा? तो सिंगल यूजर के लिए आपका एम एस डॉस होता है, माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। ये जो बहुत समय पहले जो है बहुत प्रचलन में था, अब इसका लगभग इस्तेमाल नहीं किया जाता है। तो एम एस डॉस जो माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम था, ये सिंगल यूजर था, यानी इस पर केवल एक ही यूजर कार्य कर सकता है, एक से अधिक यूजर इस पर कार्य नहीं कर सकते, ठीक है। जबकि यूनिक्स, लाइनक्स ये सभी क्या है, मल्टी यूजर, यानी कि एक से अधिक यूजर इस पर काम कर सकते हैं। ओके, फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे, जो कि है ओटीपी को सुरक्षित क्यों माना जाता है। ओटीपी को सुरक्षित क्यों माना जाता है? ए नंबर ऑप्शन है इट इज़ वेरी डिफिकल्ट, यानी कि यह बहुत कठिन होता है। बी नंबर ऑप्शन है it is different every time, यानी जो हर बार ये अलग अलग आता है। सी नंबर ऑप्शन है बोथ, यानी कि उपर्युक्त दोनों। और डी नंबर ऑप्शन है नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा कि ओटीपी को हम सुरक्षित क्यों मानते हैं? तो एक बहुत कठिन होता है इसलिए, या फिर ये बार बार अलग आता है, हर बार अलग अलग आता है इसलिए, या फिर दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ओटीपी जो है सुरक्षित क्यों माना जाता है? क्योंकि ये बार बार अलग होता है। ये ओटीपी कोई कठिन नहीं होता है। क्या होता है, चार पांच अंकों का कोई नंबर होता है तो वो कोई ज़्यादा कठिन नहीं होता है, लेकिन ये क्या होता है, हर बार अलग अलग आता है, इसलिए इसको सुरक्षित माना जाता है। जबकि पासवर्ड क्या होता है, पासवर्ड आपका कठिन होता है क्योंकि उसमें alphabet, upper case lower case alphabets या फिर अदर साइन या फिर न्यूमेरिक वैल्यू भी होता है। तो कई तरह से उसको मिक्स करके बनाए तो तो जो आपका पासवर्ड होता है वो कठिन होता है, बहुत वेरी डिफिकल्ट होता है, लेकिन वो डिफरेंट एवरी टाइम यानी हर बार अलग अलग नहीं होता है। जबकि ओटीपी क्या होता है, इसका जो ओटीपी इसका फुल फॉर्म ही होता है कि वन टाइम पासवर्ड, केवल एक बार के लिए होता है, ठीक है। यानी कि जितनी बार हम ओटीपी का यूज़ करेंगे वो उतनी बार अलग अलग ओटीपी आएगा, सेम ओटीपी दो बार नहीं मिलेगा। तो इसलिए हम इसको सुरक्षित मानते हैं क्योंकि ओटीपी चेंज हो जाने के बाद बाद में कोई और उसको यूज नहीं कर सकता है, तुरंत एक बार हम यूज कर लेंगे, उसके बाद कोई उसका इस्तेमाल नहीं रह जाता है, ठीक है। चलिए फिर हम पढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे, लिब्रे ऑफिस कैल्क में कॉलम की हाइट कितनी होती है? देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको तो नोट कर लीजिएगा, बिल्कुल अपनी कॉपी में इसको नोट कर लीजिएगा क्योंकि बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और ये बार बार रिपीट होता रहता है, ठीक है। तो देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि लिब्रे ऑफिस कैल्क में कॉलम की हाइट कितनी होती है तो क्या बताएंगे आप लोग? तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, one point eight, one point eight nine, zero point one eight या फिर जीरो जी पॉइंट एट नाइन।
तो LibreOffice Calc में अगर हम कॉलम की हाइट की बात करें तो कॉलम की हाइट कितना होता है, मात्र जीरो पॉइंट वन एट होता है, ठीक है। कितना होता है, जीरो पॉइंट वन एट होता है। और अगर आप चाहें तो इसको आप चेंज कर सकते हैं, तो इसको आप अनुसार चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन डिफ़ॉल्ट रूप से जीरो पॉइंट वन एट होता है। और अगर हम विड्थ की बात करें कॉलम की चौड़ाई, तो कॉलम की चौड़ाई डिफ़ॉल्ट रूप से कितनी होती है, जीरो पॉइंट एट नाइन होती है और हाइट जीरो पॉइंट वन एट होती है। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कौन सा ई कॉमर्स उपभोक्ताओं पर एक दूसरे के साथ काम करने के साथ केंद्रित है? यानी कि ई कॉमर्स इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से व्यापार। ई कॉमर्स क्या होता है कि इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से व्यापार होता है। तो अगर हम इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से व्यापार करते हैं तब के लिए उपभोक्ताओं पर एक दूसरे के साथ, जब उपभोक्ता यानी कि जो कस्टमर होंगे वो अगर एक दूसरे के साथ काम करेंगे तो उसको हम क्या कहेंगे? सी टू बी यानी consumer to business, B to B business to business, C to C customer to customer और B to C business to customer. Correct answer क्या होगा? तो यहाँ पर जो ई कॉमर्स होता है, ई कॉमर्स में जब उपभोक्ता एक दूसरे उपभोक्ता से संपर्क में काम करते हैं केंद्रित, तब के लिए क्या होगा? तब के लिए हम बोलते हैं customer to customer. Question number fifteen का सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। वो क्या होता है आपका? कस्टमर टू कस्टमर होता है। जब ई कॉमर्स में उपभोक्ता ही एक दूसरे उपभोक्ता के आवश्यकता को पूर्ति करता है तो फिफ्टीन का सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, सी टू सी। ओके, तो चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो कि है, निम्न में कौन सा पेज मोड होता है? जो पेज का मोड होता है, पेज का ओरिएंटेशन होता है, इनमें से कौन सा पेज ओरिएंटेशन होता है? ए नंबर ऑप्शन है पोर्ट्रेट, बी नंबर ऑप्शन है लैंडस्केप, सी नंबर ऑप्शन है बोथ यानी कि दोनों, और डी नंबर ऑप्शन है नन ऑफ द ऑप्शंस. तो इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा? कौन सा पेज मोड यानी पेज ओरिएंटेशन होता है? पोर्ट्रेट होता है या फिर लैंडस्केप होता है या फिर दोनों होता है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो पेज मोड है, पेज ओरिएंटेशन, इनमें से क्या होगा? इनमें से दोनों होगा, क्योंकि पोर्ट्रेट और लैंडस्केप दोनों होता है। अगर हम वर्टिकली प्रिंट करते हैं कोई पेज तो उसको हम क्या बोलते हैं? पोर्ट्रेट, और अगर हॉरिजॉन्टली प्रिंट करते हैं तो उसको हम बोलते हैं लैंडस्केप। तो इन दोनों तरह के पेज मोड यानी पेज ओरिएंटेशन आपके सॉफ्टवेयर में होते हैं, Computer में होते हैं। आप जिस तरह से चाहें उस तरह से आप प्रिंट आउट प्राप्त कर सकते हैं। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे, जो कि है सत्रह दिसंबर 2019 तक ग्राहक के लिए ए ई पी एस में लेन देन की शुल्क कितनी थी? ए नंबर ऑप्शन है R S twenty five per transaction यानी पच्चीस रुपये per transaction. B number R S fifteen per transaction पंद्रह रुपये per transaction. C number option है आर एस फाइव पर ट्रांजेक्शन पाँच रुपये पर ट्रांजेक्शन। और डी नंबर ऑप्शन है कि जीरो यानी कि बिल्कुल कोई नहीं। तो आपको पता है कि आज के समय अगर हम देखें तो ए ई पी एस जो है क्या होता है, आपका बिल्कुल फ्री होता है, नो कॉस्ट, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। लेकिन सत्रह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक ग्राहक के लिए जो ए ई पी एस था, आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम, इस पे जो है कि पंद्रह रुपये पर ट्रांजेक्शन चार्ज लगता था। कितना लगता था? पंद्रह रुपये पर ट्रांजेक्शन चार्ज लगता था। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का जो बी नंबर ऑप्शन है करेक्ट होगा, R S fifteen per transaction charge लगता था। ए ई पी एस में लेन देन की शुल्क थी सत्रह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक ग्राहक के लिए। ओके, फिर हम बढ़ते हैं इसके साथ क्वेश्चन नंबर एटीन पे, जो कि है निम्न में से कौन सा Computer का वर्गीकरण नहीं है। अगर हम बात करें Computer की वर्गीकरण, तो Computer का वर्गीकरण तीन आधारों पर किया गया है। तो उनमें से आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो कि Computer का वर्गीकरण नहीं है, मिनी, मेन फ्रेम, नोटपैड या फिर माइक्रो। तो देखिए जो Computer का वर्गीकरण है, एक होता है एप्लीकेशन के आधार पर, नहीं कि अनुप्रयोग के आधार पर। तो अनुप्रयोग के आधार पर Computer तीन प्रकार के होते हैं, एनालॉग Computer, डिजिटल Computer और हाइब्रिड Computer. दूसरा होता है उद्देश्य यानी on the basis of purpose, उद्देश्य के आधार पर। तो उद्देश्य के आधार पर Computer होते हैं दो प्रकार के, एक जनरल पर्पस Computer यानी कि सामान्य उद्देश्य Computer, और दूसरा स्पेशल पर्पस Computer यानी कि विशिष्ट उद्देश्य Computer, ठीक है। और जो आपका और होता है उसको हम क्या बोलते हैं, आकार के आधार पर Computer के प्रकार। तो आकार के आधार पर Computer चार प्रकार के होते हैं। इसमें होता है micro computer, mini computer, main frame computer और सुपर Computer. तो यहाँ पे जो Computer का वर्गीकरण नहीं है उनमें कौन सा नहीं है, नोटपैड। नोटपैड का नाम कहीं नहीं है, हमने पूरा Computer का वर्गीकरण देख लिया लेकिन उसमें नोटपैड का नाम कहीं नहीं आया, क्योंकि नोटपैड क्या होता है, आपका एक प्रोग्राम होता है जो कि notepad is a basic text editing program, यानी कि ये क्या है, आपको टेक्स्ट एडिट करने का प्रोग्राम। इसमें आपको सिंपल लेटर टाइप कर सकते हैं, लेकिन नोटपैड में आपकी फॉर्मेटिंग नहीं दे सकते, अलग अलग फॉर्मेटिंग देना आपको अलाउ नहीं करता है नोटपैड, जबकि एम एस वर्ड आपको अलग अलग तरह से फॉर्मेटिंग करने का जो है ऑप्शन देता है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की ओर, जो कि है भेजे गए मेल को कौन संपादित कर सकता है। अगर कोई मेल भेज दिया गया तो उसको अगर एडिट करना चाहे तो कौन एडिट कर सकता है। ए नंबर ऑप्शन है कि सेंडर यानी कि भेजने वाला एडिट कर सकता है। बी नंबर ऑप्शन है कि रिसीवर यानी जिसने प्राप्त किया है वो एडिट कर सकता है। सी नंबर ऑप्शन है कि ए और बी दोनों यानी कि सेंडर रिसीवर दोनों एडिट कर सकते हैं, यानी दोनों में से कोई भी एडिट कर सकता है। और डी नंबर ऑप्शन है नन यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा?
अगर कोई मेल भेज दिया गया है तो उसको कौन एडिट कर सकता है? तो यहाँ पे आप लोगों को ध्यान देना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे कि अगर कोई मेल भेज दिया गया, ठीक है, अगर हमने कोई मेल भेज दिया किसी के पास, अगर मैं चाहूँ तो मैं उसको एडिट नहीं कर सकता। साथ में जिसको प्राप्त हुआ है अगर वो भी चाहता है कि उसको कुछ चेंज कर ले तो उसको वो चेंज नहीं कर सकता है, ठीक है। यानी कि इनमें से कोई नहीं, अगर भेज दी, मेल भेज दिया गया उसके बाद उसमें कोई बदलने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। लेकिन एक चीज़ ध्यान है, अगर आपका टेलीग्राम से संबंधित है, टेलीग्राम में भेजे गए मैसेज को सेंडर जो होता है भेजने वाला व्यक्ति एडिट कर सकता है। अगर आप टेलीग्राम में कोई मैसेज भेजते हैं तो भेजने के बाद भी आप चाहें तो उसको एडिट कर सकते हैं, लेकिन मेल में ऐसी कोई सुविधा प्राप्त नहीं होती, केवल टेलीग्राम में ऐसी सुविधा मिलती है। यहाँ तक कि व्हाट्सएप या फिर जो आपका Facebook मैसेंजर है, इन सब पे भी मैसेज को भेजने के बाद उसको एडिट करने का ऑप्शन आपको नहीं मिलता है, लेकिन टेलीग्राम में आपको मैसेज को भेजने के बाद भी आपको उसको एडिट करने का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। निम्न में से सेल ऐड करने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? अगर आपको कोई सेल ऐड करना है तब के लिए क्या शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे? Control plus and, control plus plus, control plus minus, shift plus plus. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? अगर आप सेल को ऐड करना चाहते हैं तब के लिए क्या शॉर्टकट की इस्तेमाल करेंगे? कंट्रोल प्लस एंड का, या फिर कंट्रोल प्लस का, या फिर कंट्रोल माइनस का, या फिर शिफ्ट प्लस का। तो अगर आपको सेल को ऐड करना है तो क्या करेंगे? कंट्रोल के साथ प्लस करेंगे। कंट्रोल प्लस करेंगे तो क्या होगा? सेल ऐड हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, कंट्रोल प्लस होता है। और अगर आपको सेल को डिलीट करना है, यानी कॉलम को या फिर रो को डिलीट करना होता है, तो कंट्रोल प्लस माइनस का इस्तेमाल किया जाता है। कंट्रोल के साथ अगर आप माइनस का इस्तेमाल करेंगे तो सेल डिलीट हो जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो बी नंबर ऑप्शन है कि सेल को ऐड करने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है, तो कंट्रोल प्लस होती है, और ट्वेंटी का बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। फिर हम बढ़ते हैं question number twenty one, E X E का क्या अर्थ है? ई एक्स ई का क्या अर्थ होता है? ए नंबर ऑप्शन है command file, B number option है program file, C number option है एग्जीक्यूटेबल फाइल, और डी नंबर ऑप्शन है एक्सप्रेस फाइल। तो जो आपका ई एक्स ई होता है, ई एक्स ई का क्या अर्थ होता है बताना है आपको। देखिए यहाँ पे कमांड फाइल जो है, command file, program file, executable file या फिर एक्सप्रेस फाइल, क्या होगा करेक्ट आंसर? तो ई एक्स ई क्या होता है? एग्जीक्यूटेबल फाइल, ठीक है। एग्जीक्यूटेबल जो फाइल होता है वो हमारे डेस्कटॉप या फिर Computer में एग्जीक्यूट होता है, जबकि ये मोबाइल फ़ोन पे कार्य नहीं करता ई एक्स ई फाइल फॉर्मेट। ये आपके लैपटॉप या फिर विंडोज में अगर आपको कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना तो उसके लिए आपका ई एक्स ई फाइल फॉर्मेट में प्रोग्राम होता है या फिर एम एस आई पैकेज में होता है, ठीक है। तो ई एक्स ई और एम एस आई पैकेज जो होते हैं ये दोनों जो है कि हमारे Computer सॉफ्टवेयर होते हैं, और साथ में हमारे अगर Computer में कोई वायरस आता है वो भी डॉट ई एक्स ई फॉर्मेट में ही होता है। अधिकांशतः वायरस जो है कि डॉट ई एक्स ई फॉर्मेट में ही होते हैं।
तो अगर आप नेट से कोई डाउनलोड करना, अगर उसमें डॉट, अगर आपने मेल से कोई चीज़ डाउनलोड किया और अगर उसमें डॉट एक्स फाइल एक्सटेंशन है तो उसको आप डाउनलोड ना करें क्योंकि उसमें वायरस हो सकता है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ, जो कि है ईमेल को भेजने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल प्रयोग में आता है। अगर आपको कोई मेल भेजना चाहते हैं, अगर आप मेल भेजना चाहते हैं कोई, तब के लिए कौन सा प्रोटोकॉल प्रयोग में आएगा? S M T P, P O P three, I M A P या फिर उपर्युक्त सभी। करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए कि अगर आपको ईमेल भेजना है तब के लिए कौन सा प्रोटोकॉल प्रयोग होता है? S M T P, P O P three, I M A P या फिर उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पे आपको ध्यान देने की चीज़ है कि आपको ध्यान रखना है क्या होता है, अगर आपको ईमेल भेजना है तब के लिए कौन सा प्रोटोकॉल होता है, तब के लिए होता है S M T P. S M T P क्या होता है? सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। जबकि मेल को प्राप्त करने के लिए पी ओ पी थ्री यानी post office protocol version three का इस्तेमाल किया जाता है। और I M A P भी इस्तेमाल होता है मैसेज को रिसीव करने के लिए, क्योंकि I M A P का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। तो यहाँ पे जो एस एम टी पी है ये आपको ईमेल भेजने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और ये अगर हम कहें तो यूजर टर्मिनल से या फिर यूजर मेल बॉक्स से ईमेल को भेजने का काम करता है। चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three, WiFi password न्यूनतम कितने डिजिट का होता है? तो ऑप्शन क्या आपके पास, फाइव, सिक्स, एट या फिर टेन। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए? तो देखिए आप लोगों ने जनरली सिंपल ऐसा ये तो काम किया ही होगा कि जब हमारे फ़ोन में क्या होता है कि रिचार्ज खत्म हो जाता है और हमें इंटरनेट का यूज़ करना तो हम क्या करते हैं, अपने फ्रेंड से बोलते हैं कि ज़रा हॉटस्पॉट ऑन करना और अपना पासवर्ड बताना। तो वहाँ पे पासवर्ड जो बताया जाता है वो कम से कम कितने अंकों का पासवर्ड होता है, नहीं वाईफाई कनेक्ट करने के लिए जो हॉटस्पॉट का पासवर्ड होता है वो न्यूनतम कितने अंकों का पासवर्ड होता है? पाँच अंकों का, छः अंकों का, आठ अंकों का या फिर दस अंकों का। देखिए यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, वाईफाई जो है, वाईफाई का फुल फॉर्म भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। वाईफाई का पासवर्ड, वाईफाई का फुल फॉर्म। तो वाईफाई का फुल फॉर्म क्या होता है? वायरलेस फिडेलिटी। क्या होता है? वायरलेस फिडेलिटी होता है वाईफाई का फुल फॉर्म। तो वाईफाई जो पासवर्ड होता है वो न्यूनतम कितने डिजिट का होता है? तो ये न्यूनतम एट डिजिट यानी आठ अंकों का होता है, कम से कम आठ अंकों का वाईफाई पासवर्ड होता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का सी नंबर जो ऑप्शन है एट, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की तरफ, जो कि है निम्न में से कौन सा एक डिस्क पर प्रत्येक फाइल का नाम और सटीक स्थिति रिकॉर्ड रखता है। तो ऐसा कौन सा इनमें से जो कि क्या करता है, प्रत्येक फाइल का नाम और जो सटीक स्थिति होता है उसको किसी डिस्क पर रखता है। ए नंबर ऑप्शन है file allocation table, बी नंबर ऑप्शन है disk controller, C number option है बूट सेक्टर और डी नंबर ऑप्शन है नन ऑफ दीज. तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए? कौन है जो कि एक डिस्क पर प्रत्येक फाइल का नाम और सटीक स्थिति को रिकॉर्ड रखता है? तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फाइल एलोकेशन टेबल। क्या हो जाएगा? फाइल एलोकेशन टेबल। इसको शॉर्ट में एफ ए टी भी कहते हैं। ठीक है, फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की ओर। तो चलिए फिर हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव क्या है हमारा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है इंटरनेट क्या है? तो ये तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन होगा कि इंटरनेट क्या है। ए नंबर ऑप्शन है मैन, बी नंबर ऑप्शन है LAN, C number option network of network और डी नंबर ऑप्शन है नेटवर्क। देखिए इंटरनेट, इंटरनेट का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल नेटवर्क, इंटरनेशनल नेटवर्क होता है। और जो आपका इंटरनेट है पूरे विश्व भर में फैला हुआ है। इंटरनेट के द्वारा हम घर बैठे विश्व में कहीं से भी कोई भी अगर घटनाएं होती हैं उनकी जानकारी हम घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं और हमें कहीं जाने की आवश्यकता नहीं होती है। देश विदेश की समाचार सूचनाएं अगर हम घर बैठे प्राप्त करना चाहते हैं तब के लिए हम क्या करते हैं, इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, और जो मैन है, मैन का फुल फॉर्म होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, यानी जो किसी किसी शहर कस्बे का नेटवर्क होता है। और जो लैन है, लैन होता है लोकल एरिया नेटवर्क, जो कि किसी एक विद्यालय, भवन या फिर संस्था का जो है कि आपका नेटवर्क होता है। और नेटवर्क ऑफ नेटवर्क यानी इंटरनेट क्या होता है, कई सारे छोटे बड़े नेटवर्क मिलकर के एक बड़ा नेटवर्क बनाते हैं, उसी वही आपका इंटरनेट है। तो नेटवर्कों का नेटवर्क, इंटरनेट क्या है, नेटवर्कों का नेटवर्क, और या फिर कह सकते हैं इंटरनेशनल नेटवर्क, या फिर हम कह सकते हैं वाइन यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क होता है। ठीक है, तो इस तरह से आज के हमारे 25 क्वेश्चंस कंप्लीट हुए। और ये तो क्वेश्चन आपके जो भी प्रीवियस ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन हैं, तो इन सबको आप अच्छे तरीके से नोट कर लें और उनको प्रिपेयर कर लें, जिससे कि अगर इनमें से कोई भी क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में पूछ दिया जाता है तो उसको आप ईजिली सॉल्व कर सकें और आपको कोई समस्या ना हो। तो दोस्तों इसी के साथ अगर आपने हमारे चैनल Naval IT Studio को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आपसे कोई भी क्लास मिस न हो। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ।